मेरे videos में backgrounds कैसे बदलते हैं। आपने ऑब्जर्व किया और आपके बहुत सारे कमेंट्स आए ये पूछने कि मैम आप अपने videos में अलग-अलग backgrounds कैसे यूज़ करते हो। तो आज मैं आपको वही टेक्निक्स और टूल्स दिखाने वाली हूँ।
नमस्कार, मेरा नाम निधि है और आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे
एक ऑर्डिनरी से वीडियो को प्रोफेशनल लुक दिया जा सकता है सिंपल टेक्निक्स की हेल्प से, जिसके लिए आपको ज़रूरत होती है Green screen और stock footage की। Green screen से आप अपने videos में कुछ भी background ऐड कर सकते हैं और वो भी बिना किसी कॉम्प्लेक्स सेटअप के। Green screen कुछ नहीं, बस एक प्लेन ब्लू या ग्रीन कलर का कपड़ा होता है जिसे रिकॉर्डिंग के समय आप अपने पीछे प्लेस कर देते हैं। ये Green screen आपके background को रिमूव कर देता है और फिर आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं stock footage से, जिससे वीडियो में backgrounds चेंज होते हुए दिखते हैं। Green screen कैसे यूज़ करना है उसका वीडियो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वो देख सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे इंपॉर्टेंट फैक्टर की, जो है stock footage, जिसे वीडियो में background की तरह यूज़ किया जाता है। अब इस stock footage को हमें ढूंढना कैसे है? सबसे पहले हमें वीडियो की थीम के हिसाब से backgrounds को सिलेक्ट करके download करना है। इसके लिए आप Pexels, Unsplash, Pixabay या कैनवा जैसे platforms को यूज़ कर सकते हैं free stock footage और images को download करने के लिए। Pexels पर आपको high-quality videos मिल जाते हैं। अगर आपको नेचुरल बैकड्रॉप या फिर आउटडोर का कोई लोकेशन चाहिए अपने वीडियो background के लिए, तो वो आप यहाँ से इजीली सर्च कर सकते हैं। वहीं अगर आपको कोई स्पेसिफिक background चाहिए जैसे कि क्लासरूम्स, लाइब्रेरीज या फिर कोई एब्स्ट्रैक्ट पैटर्न, तो उसके लिए Pixabay अच्छा ऑप्शन है। लेकिन इन images या videos को download करने के लिए भी आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि क्लैरिटी, रेजोल्यूशन, ये सब प्रॉपर होना चाहिए और ये कैसे देखते हैं ये अभी हम आगे वीडियो में समझेंगे। इसके साथ साथ जो भी आप stock footage यूज़ करें उसे यूज़ करने पे कहीं आपको कॉपीराइट का प्रॉब्लम ना आए, तो वो चीज़ कैसे अवॉइड की जा सकती है, ये सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये जो हमारे backgrounds हैं इन्हें हमें सर्च कैसे करना है। जैसे हमने Pexels खोला तो यहाँ पर आपको फ़ोटोज़, videos दोनों के ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आपको फ़ोटोज़ सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको कुछ एक ऑप्शंस दिख रहे हैं जैसे कि ऑफिस इंटीरियर, लैंडस्केप, तो आप अपने हिसाब से इन्हें सेलेक्ट कर सकते हैं। अब सपोज़ ऐसा कोई वीडियो है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा background को चेंज नहीं करना है, एक स्टिल background रखना है, तो उसके लिए ये वाले जो ऑप्शंस रहते हैं ये सूटेबल रहते हैं। अब सपोज़ हमको ये एक ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करना है, तो आप क्या करेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ आपको फ्री download वाला ऑप्शन मिल रहा है, तो आप इसको इजीली download कर सकते हैं। यहाँ आप ये जो ड्रॉप डाउन एरो है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको इसकी जो साइज़ है वो दिखेगी, रेजोल्यूशन दिखेगा। तो आप अगर 4K में वीडियो बना रहे हैं तो आप ये वाला साइज़ सेलेक्ट कर सकते हैं। जनरली 1920 वाला जो साइज़ है इसको प्रेफर किया जाता है, तो आप ये वाला जो साइज़ है इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से आप इसको कर लेंगे download सिलेक्टेड साइज़। तो ये यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। इसी तरीके से आप और ऑप्शंस भी यहाँ से देख सकते हैं। तो एट अ टाइम आप मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ से डाउनलोड करके यूज़ कर सकते हैं। ऐसे ही एक और ऑप्शन हम लेकर चलते हैं, ये वाला। ये भी जनरली बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है वीडियोस में। तो ये आप जाएंगे फ्री डाउनलोड वाले ऑप्शन में, ड्रॉप डाउन एरो से आप जो इसका साइज़ है वो सिलेक्ट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर जो इसका ओरिजिनल साइज़ है वो बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ हम सिलेक्ट करेंगे 1920 बाय 1080। तो ये बस ध्यान इतना रखना है कि लोअर रेजोल्यूशन में आपको इसे डाउनलोड नहीं करना है। हायर रेजोल्यूशन तो चलेगा, लेकिन लोअर रेजोल्यूशन में अगर आप इसको डाउनलोड करते हैं तो जब भी आप इसे अपने वीडियो में यूज़ करेंगे तो ये थोड़ा सा ब्लरी दिखेगा, इसलिए हाई रेजोल्यूशन में ही आपको इन stock footage को डाउनलोड करना है। तो ये तो हो गया पिक्सल से आप कैसे इन्हें यूज़ कर सकते हैं। इसी तरीके से Pixabay पर भी आपको सेम प्रोसेस फॉलो करना है। सपोज़ हमको एक background चाहिए है टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, अगर आपका वीडियो है जिसमें आपको टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कोई background चाहिए है तो आप यहाँ पर जाएंगे। तो अब जैसे ये एक ऑप्शन है, इसको हम सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आपको थोड़े और डिटेल्स देखने को मिल जाते हैं Pixabay में, जैसे कि पहली चीज़ तो अगर आपको इसे डाउनलोड करना है तो वही प्रोसेस है, ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करेंगे, जो इसका साइज़ है हाई रेजोल्यूशन, ये आपको सिलेक्ट करना है और फिर आप इसको डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ आपको ये कंटेंट लाइसेंस वाला ऑप्शन दिख रहा है, इसको आपको सिलेक्ट करना है और देखना है कि आप इस इमेज को अगर यूज़ करते हैं तो कॉपीराइट का प्रॉब्लम तो नहीं आएगा। वैसे तो इसमें फ्री डाउनलोड लिखा है, लेकिन फिर भी कई बार होता है कि आपको क्रेडिट देना पड़ता है, एट्रीब्यूशन देना पड़ता है, तो वो चीज़ एक बार आप यहाँ से कंफर्म कर सकते हैं। कैसे? यहाँ पर लिखा है कि आप इसे कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। आप इसे अपने यूट्यूब वीडियोस, इंस्टाग्राम या किसी भी तरीके के कंटेंट के लिए फ्री में यूज़ कर सकते हैं। कोई भी एट्रीब्यूशन या क्रेडिट देने की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है। ये चीज़ हमको मेनली यहाँ पर देखना होता है। इसके साथ साथ आप इसको थोड़ा बहुत मॉडिफाई कर सकते हैं अपने कंटेंट के हिसाब से, ठीक है। लेकिन क्या चीज़ अलाउड नहीं है वो ये सारे पॉइंट्स यहाँ पर गिवन है, जैसे कि आप इसे सेल नहीं कर सकते, डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर सकते और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर गिवन है। तो इन चीज़ों को भी आपको देखना है, इसके बाद ही आप ये जो stock footage है इनको यूज़ करें, नहीं तो कॉपीराइट का इशू आ जाता है। तो ये चीज़ एक देखनी होती है जब भी हम ये जो stock footage वगैरह यूज़ करते हैं, डाउनलोड करते हैं, तो इन चीज़ों का हमको ध्यान रखना होता है। इसी तरीके से Unsplash पर भी आपको ये ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे आपको एक background चाहिए है teacher का या फिर teacher teaching in a class, ठीक है। तो यहाँ आपको इससे रिलेटेड जो अलग-अलग backgrounds हैं ये सारे आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। ऐसे ही हम नेचर थीम लेते हैं और इसके अंडर हमको ये सारे images यहाँ पर मिल रहे हैं। अब यहाँ पर आपको दो चीज़ें देखना है। अगर आपका वीडियो हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट में है। जैसे यूट्यूब वीडियो आप बना रहे हैं तो उसमें आपको हॉरिजॉन्टल फॉर्मेट देखना है। वहीं अगर आप शॉर्ट्स या इंस्टाग्राम रील्स वगैरह बना रहे हैं तो उसमें वर्टिकल फॉर्मेट होता है। तो यहाँ Pixabay में आप ऊपर देखेंगे तो ओरिएंटेशन वाला आपको ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे हॉरिजॉन्टल। अगर आपको सिर्फ लॉन्ग फॉर्मेट वीडियो बनाना है तो ये सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अगर आपको वर्टिकल फॉर्मेट चाहिए है तो ये आप यहाँ से सिलेक्ट करके फिर उस हिसाब से आपको जो ऑप्शंस हैं वो मिल जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कितनी हाई क्वालिटी इमेजेस आपको यहाँ पर मिल रही हैं जो आप अपने videos में यूज़ करेंगे तो overall look and feel video का बहुत ही अच्छा दिखेगा। तो ये आप यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो भी आपको ऑप्शंस मिलेंगे, कुछ ओरिजिनल भी होंगे, कुछ एआई जनरेटेड भी होंगे। हो सकता है आप सिर्फ एआई जनरेटेड stock footage ही यूज़ करना चाहते हो या फिर आपको एआई जनरेटेड यूज़ नहीं करना है, तो वो आप कैसे फिल्टर आउट करेंगे। यहाँ पर जो आपको सेटिंग्स वाला आइकन दिख रहा है इसको आप सिलेक्ट करेंगे। यहाँ ऑप्शन दिखेगा हाइड एआई जनरेटेड, इसको आपको सिलेक्ट करना है। तो जो भी एआई जनरेटेड images होंगी वो सारी यहाँ से हट जाएंगी और सिर्फ जो ओरिजिनल images होंगी वही आपको यहाँ पर विजिबल होंगी। ऐसे ही Unsplash में भी आपको फिल्टर ऑप्शंस मिलते हैं। ओरिएंटेशन आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, लैंडस्केप, पोर्ट्रेट जो आपको चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। लाइसेंस किस तरह का चाहिए है आपको, फ्री लाइसेंस वाली images आप यूज़ करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से फिल्टर आउट कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, फिर आपको और ज़्यादा डिटेल नहीं देखने होंगे कि क्या उसमें कोई कॉपीराइट का प्रॉब्लम है या फिर उसको हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें नहीं होंगी। तो हम शुरू में ही इन सारी चीज़ों को फिल्टर कर सकते हैं कि सिर्फ हमको आप फ्री वाले जो ऑप्शंस हैं वही शो करिए, यही हमारा ओरिएंटेशन है, इसी को हमें यूज़ करना है और उस हिसाब से ये आपको सजेशंस प्रोवाइड करेंगे। अब जैसे हमने फ़ोटोज़ यहाँ पर डाउनलोड किए, सेम प्रोसेस होगा videos के लिए भी। आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे videos, जिस तरह का आपको वीडियो चाहिए, जैसे कि वर्किंग ऑन अ कंप्यूटर, तो जिस तरह का आपने टॉपिक दिया है उस हिसाब से ये आपको सजेशंस देगा। अब यहाँ पहले आप जाएंगे फिल्टर्स पर, ओरिएंटेशन आप सिलेक्ट करेंगे, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल जैसा आपको रिक्वायर्ड है वो आप सिलेक्ट करेंगे। अच्छा, यहाँ पर ऊपर जनरली क्या रहता है ना, स्पॉन्सर्ड या पेड वाले ऑप्शंस रहते हैं, तो थोड़ा सा आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और फिर आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे ये वाला एक ऑप्शन है, इसको आप पहले सिलेक्ट करिए, क्लिक करिए इसके ऊपर। फिर यहाँ पर आप जाएंगे फ्री डाउनलोड और क्वालिटी आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे। फोर के चाहिए आपको, फुल एच डी चाहिए या फिर एच डी। तो यहाँ आप जैसे अब अलग-अलग stock footage है तो उस हिसाब से उनके रेजोल्यूशंस भी रहते हैं। तो जनरली हम क्या करते हैं, थोड़ा हायर रेजोल्यूशन ही प्रेफर करते हैं और बाद में हम उनको अपने हिसाब से क्रॉप कर सकते हैं। तो इसमें ये वाला जो ऑप्शन है फुल एच डी वाला, इसको हम सिलेक्ट करके इसको डाउनलोड कर लेंगे और इसको आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं, कहीं कोई क्रेडिट वगैरह देने की ज़रूरत नहीं होती है। फिर भी आप चाहें तो यहाँ नीचे जो डिटेल्स रहते हैं इनको रेफर कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा है फ्री टू यूज़। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा एक बार देख लें जब भी आप stock footage वगैरह को इस तरह से डाउनलोड करें, जिससे कि बाद में आपको कॉपीराइट वगैरह का प्रॉब्लम ना आए।
अब यहाँ पर क्या होता है ना कि एक दो वीडियो या फ़ोटो डाउनलोड करने से काम नहीं बनता है, आपको मल्टीपल वीडियो stock footage वगैरह डाउनलोड करने पड़ते हैं, क्योंकि वीडियो में सिर्फ आप एक ही थीम नहीं रख रहे हैं, आप मल्टीपल backgrounds को यूज़ करते हैं, चेंज करते जाते हैं। तो जब भी आप कोई एक टॉपिक रखा, जैसे हमने यहाँ पर रखा है वर्किंग ऑन अ कंप्यूटर, थोड़ा सा इसमें आप वेरिएशन कर सकते हैं। जैसे इस टॉपिक पर आपको दो तीन images मिल गए अच्छे, आप उनको डाउनलोड कर लीजिए, videos डाउनलोड कर लीजिए। फिर आप थोड़ा सा इसमें चेंज करिए, जैसे कि कंप्यूटर या फिर सिंपल आप कंप्यूटर डालिए या फिर कीबोर्ड टाइपिंग, तो उस हिसाब से आपको थोड़े थोड़े वेरिएशंस देखने को मिलेंगे, तो वो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिर इसमें कुछ एक चेंजेस आप और कर सकते हैं। आप जैसे ही यहाँ पर टाइप करेंगे तो नीचे आपको ऑप्शंस मिलेंगे, आप उनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा, एक वेरिएशन भी आ जाएगा, एकदम मोनोटोनस भी नहीं रहेगा background, तो आप अलग-अलग तरह से backgrounds को सर्च भी कर पाएंगे। ठीक है, तो ये एक प्रॉपर प्रोसेस होता है किस तरह से आपको ये जो backgrounds हैं इनको सर्च करना है और डाउनलोड करना है अपने वीडियो में यूज़ करने के लिए। अब अगले वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे इस stock footage को हम अपने green screen video के साथ मर्ज कर सकते हैं using a video editor. Trust me, ये ट्रिक आपके videos को एकदम प्रोफेशनल टच देगी। सो मेक श्योर आप नेक्स्ट वीडियो मिस ना करें और उसके लिए आपको बेल आइकन प्रेस करना है जिससे आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।
अगर ये वीडियो tutorial आपके लिए हेल्पफुल लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव videos के लिए चैनल से जुड़े रहें। Thank you so much for watching. See you in next video.